हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं miui 14 के फीचर्स के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के डाल दी थी एक शॉर्ट रिव्यू कि क्या क्या देखने को मिल जाता है और miui 14 install करके मैंने सेटअप पेज वगैरह दिखाया था और एक और वीडियो बना के बताया था भाई उसका नोटिफिकेशन नहीं गया था, किस किस डिवाइस में सपोर्ट करेगा, किस किस डिवाइस में कब अपडेट आएगा, उस वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं गया था। यहीं के पे वीडियो आ रहा वो जाके आप देख लो और आपको पता चल जाएगा कि आपके डिवाइस में miui 14 का जो अपडेट है वो कब आएगा, तो ये जरूर से चेकआउट कर लेना। अब यहाँ पर हम बात करते हैं ये जो miui 14 है इसके फीचर्स की क्या क्या फीचर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। अब ये जो फीचर्स है ये अभी चाइना के अंदर है, ग्लोबल में जब आएगा तो उसकी एक अलग से वीडियो आएगी, तो उसके लिए आप जरूर से वेट करना। और सबसे पहले फीचर की हम बात करें तो यहाँ पर आप, आप देख सकते हो आइकन्स वगैरह, कुछ इस तरह के आइकन्स वगैरह आप चेंज कर सकते हो, अपने फ़ोन में लगा सकते हो। कोई भी एप्लीकेशन, ऐसा नहीं कि कुछ ही एप्लीकेशन, कोई भी एप्लीकेशन का आप आइकन चेंज कर सकते हो। मान के चलो यहाँ पर ये नोट एप्लीकेशन है, इस पर टैप करता हूँ, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक है विजिट का, एक है एडिट आइकन। तो एडिट आइकन पर हम जैसे टैप करेंगे तो हमें चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक दो तीन चार। अब इन चारों में से कोई सा भी मैं इसमें चेंज कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ पर जैसे एक एनिमेशन वाले भी देखने को मिलता है, आपको पता होगा कि इन्होंने भाई यहाँ पर विजिट में आपको दिखाया था जो बिल्ली वगैरह था, डॉग वगैरह था, जो एनिमेशन देखने को मिल रहे थे, तो ये चीज़ देखने को मिलता था। लेकिन ये अभी पेड है भाई, ये पता नहीं क्यों पेड दे रखा है। यहाँ पर एडिट पे हम जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर ये आपको देखने को मिलता है Super Icon. तो ये जो चीज़ है ये पेड है यहाँ पर। और यहाँ पर मैं इसी चीज़ को और दिखा देता हूँ, यहाँ पर थीम एप्लीकेशन में हम चले जाते हैं, ये ऐड वगैरह आ रहा है, यहाँ पर हम चलते हैं Super Icon. तो ये देख सकते हैं ये रहा यहाँ पर Super Icon. तो Super Icon यूज़ करने के लिए आपको पैसे देने पड़ेंगे, जो कि चाइना का हिसाब है भैया। चलो कोई दिक्कत नहीं, हम उसको छोड़ते, बाकी हम इस पर टैप करते हैं, एडिट पे हम टैप करते हैं और जो भी आपको पसंद है वो आप यहाँ पर लगा सकते हो। मान के चलो मेरे को ये बनाना है, इस पर हम टैप करेंगे, ये छोटा सा डाउनलोड होगा, डाउनलोड होने के बाद ये अप्लाई होगा। हम इसको एक और बार अप्लाई कर देते हैं और ये देख सकते हो यहाँ पर आपको चेंज होता हुआ देखने को मिल गया है। तो अब आप इसके साइज साइज को दोबारा चेंज करना है, एडिट पे जाके आप इसको फिर से चेंज कर सकते हो। मान के चलो मेरे को कुछ इस तरह से करना है, अप्लाई किया और ये अब कुछ इस तरह से हो गया है, जो कि यार देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। अब उसके बाद यहाँ पर हम टैप कर विजिट पे हम जाते हैं तो इसका विजिट भी बना सकते हो। देख सकते हो इतने सारे विजिट्स वगैरह है, आप यहीं से विजिट वगैरह लगा सकते हो। आपको टैप एंड होल्ड करके जो आता है यहाँ पर आपको इसमें विजिट में जाने की जरूरत नहीं है। कोई भी एप्लीकेशन का आपको विजिट चाहिए आप इंस्टेंटली यहाँ से बना सकते हो, जो कि मेरे को यार काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। अब यहाँ पर बात करते हैं कुछ और नए फीचर्स की। तो कंट्रोल सेंटर की हम बात करते हैं। सबसे पहले चीज़ देखो, आपको यहाँ पर दो वाईफाई देखने को मिल रहे होंगे और ये क्या चीज़ है भाई मैं आपको बता दूं, एक शॉर्ट वीडियो में बना के दिखाऊंगा स्पीड टेस्ट करके ये क्या है। यहाँ पर हम जाते हैं वाईफाई में जाते हैं, मोर पे जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है, इसमें हम टैप करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर dual band W L N speed booster, इस पर हम टैप करते हैं। इसमें क्या होगा कि आप एक साथ दो दो वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हो। अब मान के चलो आपके घर में दो वाईफाई है या फिर आप कहीं पर जॉब करते हो वहाँ पर दो वाईफाई है, तो दोनों का पासवर्ड डाल के आप सेम ही टाइम में दोनों को कनेक्ट कर सकते हो, स्पीड ले सकते हो दो।
मान के चलो एक, एक जो वाईफाई है उसमें सौ एम बी पी एस है, दूसरे में तीन सौ एम बी पी एस है, दोनों को मिलाकर आपका चार सौ एम बी पी एस का स्पीड आएगा अब आपके वाईफाई में। तो इसको मैं टेस्ट करूंगा, क्या है कि इसका ये जो ब्राउजर है ये सपोर्ट नहीं कर रहा हमारे इंटरनेट को, वीपीएन वगैरह लगा के होगा। शॉर्ट वीडियो में मैं आपको जरूर से इसका स्पीड टेस्ट वगैरह करके दिखाऊंगा किस तरह से वर्क करता है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो ये देख सकते हो यहाँ पर आपको देखने मिलता है। तो अभी देख सकते हो डबल एंटीना आपको देखने मिल रहा है और जैसे ही मैं इसको ऑफ कर दूंगा तो सिंगल हो जाएगा। आप देख सकते हो ये सिंगल है, इस पर टैप करूँगा जितने भी वाईफाई आ रहे हैं मेरे को उस पर पासवर्ड डालना है और ये ऑटोमेटिकली डुअल जो कनेक्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ जो मेरे को यार काफ़ी बढ़िया लगी। पहले ये मैंने रियलमी के फ़ोन में देखी थी, अब फाइनली भाई एम आई के फ़ोन में भी आ चुकी है और इंडिया के अंदर भी ये फीचर जरूर से आना चाहिए। और दूसरी कंट्रोल सेंटर की चीज़ की हम बात करें इग्नोटो मोड, ये आपको देखने को मिलता है। इस पर आप जैसे टैप करोगे, इस पर टैप एंड होल्ड करके मैं दिखा देता हूँ इसका मतलब क्या है। इसमें जो भी आपका कैमरा है, लोकेशन रिलेटेड और माइक्रोफोन, ये सारी चीज़ें सस्पेंड हो जाएगी, कहीं भी यूज़ नहीं होने वाली बिना आपके परमिशन के। बिना परमिशन के क्या आपका कहीं भी यूज़ नहीं होगा। हमारा जो कैमरा वो कहाँ पर यूज़ होता है, कैमरा यूज़ किया, ये लिखा रहा कि आप कैमरा यूज़ नहीं कर सकते, इग्नोटो मोड ऑन है। सेटिंग में जाकर आपको इसको ऑफ करना पड़ेगा, तभी जाके आप इसको यूज़ कर पाओगे। देख सकते हो यहाँ पर तो आपका ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, आप इसको टैप कर दो, मान के चलो आप अपने फ़ोन को रख रहे हो तो आपका डेटा वगैरह कभी चोरी नहीं होगा। ये चीज़ मेरे को इसके अंदर देखने में काफ़ी बढ़िया लगा। अब एक और चीज़ की हम बात करें भैया, ये कहीं ना कहीं xiaomi वाले आईफोन बनते जा रहे हैं। अब देखो मैंने इस पर टैप किया तो मेरा जो ब्लूटूथ है वो बंद नहीं हुआ। यहाँ पर लिखा है ब्लूटूथ डिवाइस, यानी कि आज के लिए बंद हो गया, कल ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। और ब्लूटूथ तो आप देख सकते हो बंद नहीं हुआ मेरा ऑटोमेटिकली, ये देख सकते हो ये चालू हो गया। यहाँ पर टैप किया ये बंद नहीं हुआ। बंद करने के लिए इस पर टैप करके करना पड़ेगा, यहाँ से हम बंद करेंगे। अब यहाँ पर अब इसका आइकन देखो, अब जाके यहाँ पर ये प्रॉपर बंद हुआ है। आईफोन के अंदर भी सेम ऐसा ही है। यहाँ पर मैं आपको दिखाया तो ये पड़ा मेरे यहाँ पर साइड में आईफोन। अभी देख सकते हो यहाँ पर मेरा ब्लूटूथ बंद है, इस पर मैंने टैप किया चालू हो गया, इस पर किया तो अभी भी मेरा ब्लूटूथ चल रहा है। क्या होगा, ऑटोमेटिकली कल यानी अगले दिन ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा जिसके जिस डिवाइस से मेरा कनेक्टेड था। तो भैया ये जो चीज़ है ये आईफोन से इन्होंने उठा ली है, जो कि ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पर है इसको हम बंद करते हैं। तो भाई बंद करने के लिए अब आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा, तब जाके आप इसको बंद कर सकते हो। तो ये चीज़ इसके अंदर देखने को मिलती है। बाकी तो यार कंट्रोल सेंटर में और कुछ खास चेंज नहीं, ये छोटे मोटे चेंजेस है जो कि मेरे को देखने में ठीक ठाक लगे। अब यहाँ पर हम कुछ और चीज़ की हम बात करते हैं तो सेटिंग में हम चलते हैं। सेटिंग में जाने के बाद हम चलते हैं एडिशनल में। एडिशनल में जाने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक है भाई यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो। तो फ्लोटिंग विंडो में सबसे मेन चीज़ है वो है स्लाइड बार। स्लाइड बार में आप जैसे जाओगे तो पहले क्या था, स्लाइड बार हमारे डिवाइस में पहले से था, ठीक है, इसकी पोजीशन वगैरह भी हम कहीं पर भी लेके जा सकते थे। लेकिन अब क्या कि स्लाइड बार मैंने ऑन कर दिया। अब देखो यहाँ पर मैंने इसको क्या, गैलरी ओपन होगी हमारी। गैलरी ओपन होने के बाद मैं एक और एप्लीकेशन को ओपन कर सकता हूँ यहीं पे। पहले क्या था, एक ही एप्लीकेशन ओपन होता था। और ये देख सकते हो यहाँ पर जैसे मैंने इसको यहाँ पर साइड में कर दी, साइड में भी चले जाते कुछ इस तरीके से। यहाँ पर साइड में जा चुका और यहाँ पर साइड जा चुका है। इस पर टैप करूँगा ये ऑन हो जाएगा, इस पर टैप करूँगा ये ऑन हो जाएगा। और इसको यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से हटा भी सकता हूँ, ये कुछ इस तरीके से ये चले गए, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी बढ़िया लगी और यहाँ से टैप करूँगा तो सब कुछ हट जाएगा। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ और चीज़ की, तो इसी के अंदर फ्लोटिंग विंडो के अंदर यहाँ पर ऐप, ये देख सकते हो ऐप फ्लैश कार्ड है। तो ये कुछ इस तरीके से तो इसको तो भाई अलग चीज़ है, ये इंडिया के अंदर नहीं आएगी। लेकिन कन्वर्सेशन बबल्स ये जो ऑप्शन है ये शायद एंड्रॉयड 11 में आया था, मैं आपको बता देता हूँ ये एंड्रॉयड 11 में आया था, जिसमें कि देखो कुछ कुछ एप्लीकेशन जैसे कि ये आपका मैसेज हो गया और यहाँ पर मेल हो गया, ये आपको बताएगा फेसबुक मैसेंजर एप्लीकेशन में जैसे देखने को मिलता था सेम वैसे ही देखने को मिलता है, देख सकते हो। तो ये व्हाट्सअप टेलीग्राम वगैरह में भी वर्क करेगा xiaomi के फ़ोन में। वैसे तो भाई कस्टम रोम्स के अंदर ये वर्क करता था, लेकिन भाई xiaomi के फ़ोन्स में ये नहीं आया था। रियलमी में आ चुका था बट इसमें नहीं आया था। तो अब क्या है कि अब ये जो चीज़ है ये इसके अंदर वर्क करने लग जाएगी, जो कि ठीक ठाक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं फ्रंट कैमरा असिस्टेंट दे रखा है भाई, इसका क्या यूज़ है मेरे को पता नहीं, लेकिन हमें बात करते हैं मेमोरी एक्सटेंशन। अब आप देख सकते हैं मेमोरी एक्सटेंशन जैसे कि मैंने बताया था पहले हमारे डिवाइस में ओनली फॉर दो जीबी तक हम बढ़ा सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर हम तीन जी बी पाँच जी बी तक बढ़ा सकते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ एक्चुअल में पाँच जी बी यहाँ पर इंक्रीज हुआ हुआ है। तो माई डिवाइस में जाते हैं, यहाँ पर डिटेल्स में चले जाते हैं, six G B plus five G B यहाँ पर मेरा रैम इंक्रीज हो रखा है। तो ये जो फीचर है यार देखने में काफ़ी बढ़िया लगता है, जो कि मेरे को काफ़ी सही लगा। तो अब यहाँ पर बात करें कुछ और चीज़ की, तो बैटरी में मेरे को एक नया और फीचर देखने को मिला था, वो क्या था, यहाँ पर बैटरी इन्फॉर्मेशन में जाओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके बैटरी कितनी बार चार्ज हुई है वो आपको देखने को मिलेगा, और आपका टेम्परेचर क्या वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये कुछ इस तरह से, और इन पर आप टैप करके एक्चुअल में पढ़ सकते हो कि क्या है क्या चीज़ नहीं है। ये इस पर टैप करेंगे पूरा इन्फो एक यहाँ पर पैराग्राफ या पूरा आर्टिकल ओपन होकर आ जाएगा, किस तरह से चीज़ें वर्क करती है ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। चार्जिंग से रिलेटेड हम बात ही कर रहे हैं तो इसकी चार्जिंग Animation देख सकते हो कुछ इस तरह से, तो मेरे को थोड़ी बहुत चेंज लगी, आप बताना आपको चेंज लग रही है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, वरना नॉर्मल है तो कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। अब देखो भाई मैंने गैलरी ओपन कर ही ली है, तो आपको एक तगड़ा फीचर मैं आपको दिखाता हूँ। तो आईफोन से एक और चुराया हुआ फीचर है, वो क्या है देखो अब यहाँ पर ये कुछ चीज़ लिखा हुआ है, अब इसको कॉपी करने के लिए सिंपल टैप एंड होल्ड करके रखूँगा मैं, और ये देख सकते हो सेलेक्ट और, और सेलेक्ट ऑल पर टैप करेंगे सब कुछ सेलेक्ट हो गया। वरना आपको कुछ और सेलेक्ट करना है, ये देख सकते हो यहाँ पर जो भी सेलेक्ट करना उसको आप कॉपी कर सकते हो। पहले ये चीज़ ओनली आईफोन में थी, लेकिन अब इसमें भी आ चुकी है। और एक चीज़ और, ये देखो मैंने फीचर क्लिक किया कैमरे से, कैमरे से क्लिक करने के बाद यही देख सकते हो व्हाट्सअप लिखा हुआ, इस पर टैप एंड होल्ड करके रखूँगा, ये भी यहाँ से आप कॉपी कर सकते हो। तो पूरा का पूरा आईफोन वाला फीचर इसके अंदर डाल दिया गया भाई, ये चीज़ काफ़ी सही लगी मेरे को। चलो कुछ कॉपी कर रहे हो तो ठीक ही कॉपी कर रहे हो, पहले ये आईफोन्स में देखने को मिलती थी, लेकिन अब ये हमारे xiaomi फ़ोन के अंदर भी देखने को मिलती है। बाकी गैलरी की हम बात करें, गैलरी में और कोई चेंज नहीं है। और जैसा कि आपको पता होगा जब भी नया miui वर्जन आता है तो इसके जो वॉलपेपर्स वगैरह वो सारे काफ़ी सारे नए नए आते हैं। तो ये देख सकते हो ये सारे नए नए वॉलपेपर्स है, ये ऑलरेडी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिए गए हैं, तो वहाँ से जाके आप डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो अपने डिवाइस में। अप्लाई करना तो आपको पता है डाउनलोड करना है और जाके सेट वॉलपेपर कर देना। और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि मेरे को यार काफ़ी ज़्यादा पसंद आई, देख सकते हो। और यहाँ पर ये यहाँ पर भी ये जो सुपर लाइव वॉलपेपर्स इसमें कोई नया ऐड नहीं किया गया, एक दो नया ऐड कर दिया जाता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता, बट यहाँ पर वही पुराने वाले हैं जो कि ठीक ठाक है। बाकी यार आप देख लो, आपको पसंद आ रहे तो ठीक है, वरना कोई दिक्कत नहीं है।
अब यहाँ पर हम तड़कते भड़कते फीचर की हम बात कर ले, वो है यहाँ पर आपका एम आई होम यानी कि system launcher. System launcher के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पर देखो होम पे हम जैसे टैप करते हैं, यहाँ पर क्लासिक ऐप ड्रॉ और लाइट मोड देखने को मिल जाता है। पहले लाइट मोड आपको अलग देखने को मिलता था, लेकिन अब लाइट मोड इसी में कर दिया गया जो कि ठीक ठाक है। अब यहाँ पर और कुछ चीज़ की हम बात करें, ऐप वोल्ट, ऐप वोल्ट में जाओगे तो देख सकते हो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ठीक है। मतलब इसका एक नया ही एनिमेशन दे दिया गया जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है, ये चीज़ देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको होम स्क्रीन में सर्च बार चाहिए नहीं चाहिए उसका है, ये भी यहाँ पर आपको किस तरह से ये चाहिए ये आप रख सकते हो, यानी कि स्पीड का चाहिए। और यहाँ पर सिस्टम लॉन्च ये आपको नेविगेशन के बारे में दिया गया, ये आप यूज़ कर सकते हो। और बाकी यहाँ पर do not show text और रिमूव टैक्स विजिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और वही सारे फीचर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। और बाकी यहाँ पर हम पिंच करके देख लेते हैं कुछ और चेंजेस है कि नहीं है, तो यहाँ पर ये सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। इफेक्ट वगैरह में देख लेते हैं कुछ यहाँ पर चेंज नहीं किया गया है, तो ये चीज़ देखने को मिल जाती है system launcher में, जो कि यार मैंने आपको जल्दी जल्दी बता दी। अब एक ऐसा फीचर है जो कि भाई xiaomi वालों ने भाई यहाँ पर सैमसंग वालों से उठाया, आईफोन में ये फीचर नहीं है और आईफोन में होना चाहिए ये फीचर। जैसे आप देख सकते हो इसमें एक सिक्योरिटी का एक अलग से एप्लीकेशन देखने को मिलता है, सॉरी एप्लीकेशन बोला सेक्शन देखने को मिलता है। तो इसके अंदर आप जैसे जाओगे तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन ये सारी चीज़ें दी गई। यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलता है शट डाउन कन्फर्मेशन। तो इसमें क्या होगा कि इसको अगर हम चालू कर देते तो अब क्या कि अब देखो यहाँ पर मेरा फ़ोन लॉक है, मान के चलो मेरा फ़ोन खो गया, किसी को पाया, तो सबसे पहले बंदा क्या करता है इस पर टैप करके रखेगा, आपके डिवाइस को ऑफ कर देगा। लेकिन जैसे ही वो ऑफ करने जाएगा पासवर्ड मांगा जाएगा, जब तक वो मेरे डिवाइस में पासवर्ड नहीं डालता जब तक मेरा डिवाइस ऑफ नहीं होगा। लेकिन बात यह है कि देखो इस डिवाइस के अंदर ई सिम नहीं मिलती, इन सारे जितने भी फ़ोन्स हैं xiaomi वाले इनमें ई सिम नहीं मिलता, तो फ़ोन अभी भी कहीं ना कहीं सिक्योर नहीं है। ये फीचर दे दिया क्योंकि वो हमारे फ़ोन से सिम तो निकाल देगा और जो लॉक वगैरह होते हैं इनकी ईजिली से अनलॉक हो जाते हैं, जो कि भाई आपको पता ही है। लेकिन आईफोन में जो है ये फीचर देना चाहिए, बट चलो आईफोन की बात अलग रही, बट ये फीचर मैंने आपको बता दिया जो कि ठीक है। अगर आपका फ़ोन गिर जाता है तो कोई भी बिना आपकी परमिशन के यानी कि आपका बिना पासवर्ड डाले आपके डिवाइस को ऑफ नहीं कर सकता। तो यही कुछ कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं miui 14 के अंदर। और धीरे धीरे कुछ कुछ दिन के अंदर इसके अंदर अपडेट आएंगे हफ्ते हफ्ते में, तो जो भी नए फीचर्स आएंगे वो मैं आपको बताता रहूँगा। फिलहाल में तो यही फीचर्स है, बाकी और देखो एक एक सेटिंग में ओपन करके दिखाऊंगा वो कुछ फ़ायदा नहीं है। जो जो मेन था वो मैंने बता दिया। एक और मेन चीज़ थी वो थी यहाँ पर फिंगरप्रिंट। तो फिंगरप्रिंट आप देख सकते हो चेक सिक्योरिटी कर रहा है। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसमें जाते हैं तो इसकी एनिमेशन देखना गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो एनिमेशन किस तरह से चेंज हो चुकी है। तो ये जो एनिमेशन है मेरे को ठीक ठाक लगी, तो मैं सोची आपको बता दूँ। फिंगरप्रिंट तो पहले भी फास्ट है, पहले से ही फास्ट है, तो कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं। तो एनिमेशन ये देखने को मिलती है, इसको हम हाइड साइड करते हैं। और इसके अंदर ये देखो मेरा जो चाइना का ये था, इसके अंदर भी मेरा जो फाइव जी है वो एयरटेल का सिम का यहाँ पर चल रहा था, देख सकते हो यहाँ पर फाइव जी। तो इसके अंदर एक फाइव जी का अलग से एक मोड भी दे रखा है, सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर जैसे सिम में चले जाते हैं तो ये देख सकते हो यहाँ पर आपको फाइव जी का एक अलग से सेटिंग दिया गया, तो आप इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो देखो गाइस मैंने आपको सारे के सारे फीचर्स बता दिए miui 14 के। बाकी मैं और ट्राई करूँगा जब भी नई अपडेट्स आएंगे उसके फीचर्स लाने की। इसको कैसे इंस्टॉल करना है इसके ऊपर वीडियो आ जाएगी। I hope आपको वीडियो पसंद है कि वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।